जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है राकेश। ओके, तो मेरे पास एक ऐसा फोन है जो कि बहुत ही Special Feature के साथ आता है। फीचर कह सकते हैं, यूनिकनेस कह सकते हैं, लेकिन मैं उससे पहले थोड़ा सा मार्केट के बारे में आपको समझाना चाहूंगा, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूंगा। डिस्प्ले बंद हो गई क्या? लेकिन वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपको कुछ से मतलब ऐसे क्लियर होगा मैं कहना क्या चाहता हूँ। तीन तरीके से स्मार्टफोन बेसिकली मिल सकते हैं आपको। पहला एक ऐसा फोन जो कि अपनी प्राइस में काफी कुछ लेकर आता है और आपको काफी कुछ देकर जाता है, अच्छा हार्डवेयर, अच्छी डिस्प्ले, तो डेफिनेटली वो अट्रैक्ट करता है, उसको आप मतलब वैल्यू फॉर मनी में रखना पसंद करते हो ऐसे फोन को। और दूसरी तरफ आती है OfflineMarket, जहां पे फोन का प्राइस नॉर्मली ज्यादा होता है ऑनलाइन फोन से। Offline brands like Samsung, Oppo, Vivo, लेकिन वहां पर दो तरह के फोन मिलते हैं। पहली ये बात तो माइंड में आप रख लीजिए इस वीडियो के साथ कि हाँ भाई प्राइस ज्यादा होता है ऑफलाइन में, लेकिन मेरे ओपिनियन में अगर थोड़ा प्राइस ज्यादा हो बट प्रोडक्ट अच्छा हो तो वो बुरा नहीं कह सकते, क्योंकि ऑनलाइन से प्राइस मैच नहीं करा सकता OfflineMarket. वहां पे मार्केटिंग, प्रमोशन बहुत अलग अलग तरीके से होता है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ऐसा फोन जो कि प्राइस थोड़ा ज्यादा ले बट अच्छा निकले तो वो अच्छे फोन की लिस्ट में आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल हमने ऑफलाइन ब्रांड का नाम ले सैमसंग गैलेक्सी A52s देखा था, सिमिलर केस जैसे ओप्पो रेनो 6, वो फोन मुझे अच्छा लगा था, उसका डिजाइन भी अच्छा लगा था। अब बात करते हैं दूसरे टाइप के फोन जो ऑफलाइन में मिलते हैं, जहां पर ब्रांड प्राइस भी ज्यादा लेते हैं, स्पेसिफिकेशन भी मैच नहीं करा पाते। ये चीज कई बार ऑनलाइन में भी मैच कर सकती है, जरूरी नहीं सिर्फ ऑफलाइन में। और ऐसे फोन को मेनली लॉन्च किया जाता है मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न करने के लिए। अगर वो पैसा ज्यादा ले बट फिर भी हमें वो चीज ना दे पाए, थोड़ा सा दिक्कत वाली बात हो जाती है। वो मेरे ओपिनियन में एक्चुअली ओवर प्राइस फोन कहलाते हैं, पहले वाले केस वाले नहीं, क्योंकि सारे ही ऑफलाइन फोन महंगे होते हैं। ये पॉइंट माइंड में रखिएगा, नाराज हो गया, सॉरी ब्रो। तो यहाँ पर मेरे पास एक फोन है जो आपको काफी कुछ एक मतलब थोड़ा सा समझने में हेल्प करेगा। इस फोन का नाम है OPPO F23 5G और ये भी लेटेस्ट लॉन्च है ओप्पो की तरफ से। प्राइस इसका twenty four thousand triple nine rupees, लेकिन इसमें डिस्काउंट मिल जाएगा भाई आपको 2500 का कार्ड डिस्काउंट। अब आप समझिए, आप एक नॉर्मल यूजर है जो कि रोज टेक वीडियो नहीं देखते, आप चले गए OfflineMarket में, वहां पर आपको एक फोन दिखाया जाता है। फोन है Oppo F23। Offline market में बजट बनाने के बाद ना सबसे पहले रैम और स्टोरेज बहुत बड़ा काम करता है। तो इसके अंदर एट जीबी का रैम है, टू फिफ्टी सिक्स जीबी का स्टोरेज, और ये काफी है। और उस अट्रैक्शन में चार चांद लगाएगा जब आपको कहा जाएगा आठ जीबी रैम प्लस आठ जीबी वर्चुअल रैम, सोलह जीबी रैम। इनफैक्ट ये मैं ही नहीं कहता, ऑफिशियल वेबसाइट भी करती है, और सिर्फ ओप्पो ही नहीं, डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड क्या करते हैं, वर्चुअल रैम का मार्केटिंग करते हैं। लेकिन वर्चुअल रैम को साइड में करते हैं। Eight GB RAM, two fifty six GB storage भाई काफी अच्छा है, सब देते भी नहीं है, कई बार आपको हायर वेरिएंट लेना पड़ता है। सेकंड पॉइंट, जब बॉक्स को ओपन करते हैं इसके ना एट्टी वोट का चार्जर है, हालांकि फोन यहाँ पे 67 वोट के चार्जर को सपोर्ट करेगा, ये भी सुपर फास्ट ही है। 5000 एम एच की बैटरी है, तो ठीक है, यहाँ पे चार्जिंग वगैरह कॉम्बिनेशन अच्छा है। लेकिन ब्रांड्स ने काफी अलग तरीके से प्रेजेंट करने की कोशिश की है आपको अट्रैक्ट करने के लिए, जैसे कि ये एक ऐसा फोन है जो कि नोमोफोबिया को दूर करता है। अब ये मुझे भी नहीं पता था ये नोमोफोबिया क्या होता है, मैं गूगल करने गया इस फोन का नाम लिख के तो पता लगा भाई मोस्टली लोगों को डर रहता है बैटरी की चार्जिंग खत्म हो जाएगी, चार्ज करना पड़ेगा, तो वो टेंशन में रहते हैं, जिसको नोमोफोबिया कहा जाता है। और ओप्पो के अकॉर्डिंग हर चार में से तीन बंदे को ये नोमोफोबिया की प्रॉब्लम है। और दूसरा, जब आप इस फोन को लेने जाएंगे आपको एक वर्ड यूज किया जाएगा जो बहुत Special Feature का मैंने नाम लिया ना शुरू में, वो यही है। ये फोन आता है 48 मंथ फ्लुएंसी प्रोटेक्शन के साथ, जिसके अंदर 48 मंथ मतलब चार साल का फ्लुएंसी प्रोटेक्शन मिल रहा है, जिसकी वजह से आपके फोन में ना लैग मिलेगा ना हैंग मिलेगा, फोन स्मूथ चलेगा। ऐसा मतलब आपको बताया जाएगा मार्केटिंग के लिए, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि एग्जैक्ट इसका क्या मतलब है, लेकिन बताया ही जाएगा। तो आपके मन में आएगा अरे भाई 48 मंथ मतलब चार साल ये फोन हैंग नहीं करेगा, लैग नहीं करेगा, अरे भाई, और आप अट्रैक्ट और ज्यादा हो जाएंगे। अब ऐसी ऐसी जगह ब्रांड्स बहुत अच्छा सेफली खेल जाते हैं। आप ध्यान से नोटिस करो कि 48 मंथ फ्लुएंसी प्रोटेक्शन का मतलब है ये ऑप्टिमाइजेशन है, जिसकी वजह से इस फोन ने 48 मंथ का एक फ्लुएंसी टेस्ट पास किया है ओप्पो लेबोरेटरी में। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये बिल्कुल लैग नहीं करेगा, तो स्टार लगा के लिख दिया तो आप ऑफलाइन में अट्रैक्ट हो जाओगे बिना एक बार भी सोचे। क्या ओप्पो ने 48 मंथ का जो क्लेम कर दिया, मतलब चार साल इन्होंने लेबोरेटरी में फोन को रख के टेस्ट किया, मतलब फोन चार साल पहले बन गया था ये। सेकंड कंडीशन बहुत ही कॉमन सेंस की बात है, कोई भी ब्रांड अगर ऐसे टेढ़े मेढ़े क्लेम करे, एबीसी कोई भी ब्रांड, आपको ये सोचना है फोन आप नया नया लेते हो तो वो ज्यादा स्मूथ होता है, फिर आप उसकी स्टोरेज कितना भरते हो, कितना कुछ है उस फोन के अंदर, उस पर डिपेंड करता है, वो लैग करने लग जाता है जब फोन फुल होने लग जाता है। सेकंड पॉइंट, बहुत लोगों को प्ले स्टोर से शुरू शुरू में मुझे भी था शौक होता है, भाई बहुत सारे एप्लीकेशन हम लोग इंस्टॉल कर लेते हैं, एंड्रॉइड है तो मजा है, लेकिन हम अनइंस्टॉल नहीं करते, कई बार बैकग्राउंड में रन करता रहता है और ये ऑफलाइन फोन है, डेफिनेटली आपको ब्लोटवेयर्स भी मिलते हैं कई सारे, आप उसे रिमूव नहीं करोगे, तो वो सब भी रीजन होते हैं फोन को स्लो करने के। और अगला भाई फोन के कंडीशन पे है, फोन धूप में यूज कर रहे हो, फोन हैवी यूज हो रहा है, क्या यूज हो रहा है। कई बार सुना आपने अलग अलग ब्रांड के सॉफ्टवेयर अपडेट आया, फोन बैटरी ड्रेन होने लग गया, फोन हैंग करने लग गया, कई बार सॉफ्टवेयर अपडेट से चीजें बढ़िया हो जाती है, कई बार बेकार हो जाती है। तो आपको यही समझ जाना चाहिए फ्लुएंसी प्रोटेक्शन काइंड ऑफ एक मार्केटिंग टर्म है। 48 मंथ मतलब क्या होगा किसी को नहीं पता, और जीरो लैग नो लैग, इसीलिए उन्होंने स्टार लगा के लिख दिया। बट हाँ, अपडेट के मामले में कहीं मुझे ऑफिशियली वेबसाइट पे तो लिखा नहीं मिला, पर मैंने सुना है इसको चार साल का एंड्रॉइड अपडेट, पाँच साल का सिक्योरिटी अपडेट मिल सकता है। हालांकि मुझे दिखा नहीं कि बड़ा बड़ा लिखा ऑफिशियल वेबसाइट पे, क्योंकि जब सैमसंग चार साल प्लस पाँच साल वाला अपडेट देता है तो उसको हाईलाइट करता है। इनफैक्ट गूगल के फोन के अपडेट काफी फेमस है, आईफोन के अपडेट्स काफी फेमस है लॉन्ग टाइम तक। तो अगर ये चार प्लस पाँच कह रहे हैं तो उनको तो बड़ा बड़ा लिखना चाहिए था। तो ये चीज आप ओप्पो से कंफर्म करिएगा भाई, चार प्लस पाँच वाला क्या चक्कर है। अगला पॉइंट दुकान वाला क्या बताएगा, डिजाइन भी दिखाएगा भाई, डिस्प्ले भी दिखाएगा। अगर आप डिजाइन देखो, बैक साइड ये मेरे पास बोल्ड गोल्ड कलर है, ज्यादा मोटा भी नहीं है, पाँच हजार एम एच बैटरी होने के बावजूद। और सही बताऊं मुझे डिजाइन पर्सनली अच्छा लगा, कंफर्टेबल भी, ब्यूटीफुल भी, मैट फिनिश भी है। ज्यादातर लोगों को डिजाइन ये अट्रैक्ट कर सकता है। लेकिन बैक साइड और फ्रेम दोनों है प्लास्टिक के ही। फ्रंट से आप देखोगे तो यहाँ पे 6.72 इंच की एक 120 हर्ट्ज IPS display है। मैक्सिमम ब्राइटनेस 680 निट्स। अब एमोलेड की तरह इनमें बड़े बड़े नंबर नहीं होते निट्स के, बट आईपीएस के हिसाब से डिस्प्ले सही है और ब्राइट है काफी। I know अभी आपके मन में आएगा पच्चीस हजार रुपए में एमोलेड डिस्प्ले मिलता है हमें। OfflineMarket में जहां ये एक्चुअली फोन को टारगेट किया जाता है, बहुत सारे लोग ऐसे मैंने रियल लाइफ में देखे हैं उन्हें एक्चुअली एमोलेड और आईपीएस में फ़र्क नहीं पता लगता, वो डिज़ाइन ज़्यादा प्रेफर कर जाते हैं। जैसे फ्रंट में यहाँ पे पंच होल भी दिख रहा है, बेजल्स और चिन कम भी नहीं है, बहुत ज़्यादा भी नहीं है, तो काइंड ऑफ आप अट्रैक्ट हो सकते हैं। बट एक्चुअली अगर आप ध्यान से नोटिस करेंगे, क्योंकि आपको पता होगा रियलमी हो चाहे वन प्लस और चाहे ओप्पो, ओप्पो ही बनाता है, तो आपको याद होना चाहिए रियलमी 10 प्रो जब आया था उसी को घुमा फिरा के बना दिया गया था OnePlus Nord CE three Lite, उसी को घुमा फिरा के बना दिया गया ओप्पो F23। तीनों में ही आपको स्नैपड्रैगन 695 मिलेगा, तीनों में ही आपको UFS 2.2 स्टोरेज मिलेगा, तीनों में ही आपको 5000 mAh बैटरी मिलेगी, तीनों में ही आपको कोई अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा नहीं मिलेगा, तीनों में ही आपको IPS Display मिलेगी। बस थोड़ा थोड़ा ट्वीक कर दिया है चार्जर के साथ, कैमरा मॉड्यूल डिजाइनिंग के साथ और साथ में कैमरा मेगापिक्सल के साथ। और एक और फर्क मिलेगा, ये भी कमाल है, आपको तो पता ही है अभी कलर ओएस ही ऑक्सीजन ओएस है और कलर ओएस ही रियलमी यूआई है, तो एक फर्क मिलेगा, तीनों ही फोन एंड्रॉइड 13 के साथ आते हैं। अब रियलमी वाला रियलमी यूआई के साथ आएगा, वन प्लस वाला ऑक्सीजन ओएस के साथ आएगा, ओप्पो वाला कलर ओएस के साथ आता है। असली मेंटोस यहाँ जा रहा है। <laughs> तो ब्रांड्स को नए डिजाइनिंग इन सब चीजों पर ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, तो प्रॉफिट ज्यादा होता है। अब जैसे इसके कैमरे की बात करें, 64 मेगापिक्सल मेन कैमरा है, 2 मेगापिक्सल डेप्थ और 2 मेगापिक्सल यहाँ पे माइक्रो कैमरा है। एक्चुअली माइक्रो नहीं माइक्रोस्कोप कैमरा बोलेंगे। 40x जूम वूम करके देख रहे हो कहाँ तक जा सकते हैं। ये पहले भी ओप्पो के फोन में आ चुका है, इनफैक्ट आप किसी फोन के पिक्सल तक देख सकते हो इससे, तो ये फन के लिए अच्छा होता है। बाकी मेन कैमरे की बात करें, अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा तो मिलेगा नहीं, मेन कैमरा की फोटो डिसेंट है।
बीस हज़ार से ऊपर थोड़ा मुश्किल हो जाता है कहना, लेकिन नीचे के हिसाब से जज करें तो इससे बेटर कैमरा ऑप्शन बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिलते हैं हमें इस रेट में। वो डिटेल्स वगैरह, डायनेमिक रेंज वगैरह फोटोज़ में बैलेंस कर लेता है, मैंने नोटिस किया है।
जैसा हम स्नैपड्रैगन 695 से उम्मीद लगा सकते हैं, क्योंकि आपको पता है स्नैपड्रैगन 695 ना ही 4K वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है, ना ही 4K वीडियो प्ले कर सकता है, चाहे आप यूट्यूब पे देखें चाहे कहीं भी, और ना ही HDR वीडियो प्ले कर सकता है, क्योंकि प्रोसेसर सपोर्ट ही नहीं करता। ये बात पहले बताया जा चुका है। और ये प्रोसेसर बहुत सारे ब्रांड यूज करते हैं, प्रोसेसर बुरा नहीं है ये, लेकिन हाँ अंडर 20K के हिसाब से प्रोसेसर एक्चुअली बनाया ही गया था बीस हज़ार से नीचे वालों के लिए। सो फाइनली ओपिनियन यही है, आप इस फोन को डेफिनेटली मैं खरीदने के लिए नहीं कह रहा हूँ, आप इसको इग्नोर कर सकते हैं, क्योंकि बीस हज़ार से नीचे मार्केट थोड़ी डिस्टर्ब चल रही है, कंफ्यूजन होती है ना कौन सा फोन ले, लेकिन जब आप बीस हज़ार से ऊपर जाते हैं आपको डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड में परफॉर्मेंस हो चाहे डिस्प्ले हो, अलग अलग ऑप्शन आपको बढ़िया मिल जाएंगे। हाँ बाकी इन फ्यूचर ऑफर ऑफर लगा के या कुछ करके या बाद में मान लो प्राइस वगैरह भी डाउन हो जाते हैं कई बार ऑफलाइन फोन के, बीस हज़ार से नीचे ऊंचे मिले तो आप देख सकते हैं। बस मैं इस वीडियो में थोड़ा समझा रहा था क्यों ऐसे फोन लॉन्च किए जाते हैं, डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड कई बार ऐसे ऐसे फोन क्यों लॉन्च करते हैं। तो कई लोग पूछते हैं जब मैं ट्वीट करता हूँ भाई ये फोन एग्जिस्ट क्यों करता है, इसीलिए करता है एग्जिस्ट। और मैं कोई प्रोडक्ट को हेट नहीं कर रहा हूँ, देखो भाई ब्रांड है वो अपना काम कर रहा है, मैंने अपना कर दिया। वीडियो पसंद आया तो लाइक से सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।